तिल और गुड़ से बनने वाली ये स्पेशल गच्चक की रेसिपी आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। बहुत ही आसानी से बनने वाली क्रिस्पी ये तिल की चिक्की गुणों से भरपूर है। जाड़े में इसे स्पेशली बनाया जाता है तो इसे ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए देख लेते हैं इसकी रेसिपी। हमें सबसे पहले तिल को रोस्ट करना है तो एक पैन में एक कप तिल लेंगे और बिल्कुल धीमी आंच पर इसे रोस्ट करेंगे। कंटिन्यूसली स्टर करते रहेंगे। फ्लेम को लो टू मीडियम ही रखना है। कोशिश करिए कि लो पे ही इसे रोस्ट करें। धीमी आंच पर सेकने से क्या होगा, ये अंदर से अच्छी तरह सिक भी जाएंगे और क्रिस्पी भी हो जाएंगे। दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल बटन प्रेस कर दें लेटेस्ट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन के लिए। देखिए कलर चेंज होना शुरू हो गया, हल्का सा लाइट गोल्डन सा, और साथ के साथ इसमें एक पॉपिंग साउंड आएगी और जैसे जैसे वो कम होने लग जाए मतलब ये प्रॉपर तरीके से रोस्ट हो चुके हैं। अब फ्लेम ऑफ करके इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे, थोड़ा सा ठंडा होने के लिए इसे छोड़ देंगे। ये तिल की चिक्की बहुत जल्दी सेट होती है, तो एक काम कर लेते हैं, एक पॉलीथीन या फिर एक प्लेट जिसमें आपको इस चिक्की को सेट करना है उसको अच्छे से ग्रीस कर देंगे घी से, और साथ के साथ एक बेलन भी, बेलन को भी ग्रीस कर देंगे घी से। अब एक कढ़ाई में एक टेबलस्पून मैंने घी ऐड किया है, फ्लेम को लो ही रखना है और इस टाइम पे मैं ऐड कर दूंगी एक कप ही देसी गुड़। गुड़ को अच्छे से कूट के, तोड़ के या फिर ग्रेट करके ऐड कीजिएगा, उतनी जल्दी ये मेल्ट होगा। घी मैंने इसलिए ऐड किया है क्योंकि एक आप देखते हैं बाज़ार वाली जो चिक्की होती है, गच्चक होती है, उस पर एक बहुत बढ़िया सी शाइन आई होती है, वही हमें अपनी घर की चिक्की में भी चाहिए। तो मैंने एक टेबलस्पून घी ऐड किया है। लो फ्लेम पर गुड़ को अच्छे से मेल्ट करना है, कंटिन्यूसली स्टर करते रहना है। मुझे गुड़ को स्टर करते हुए दो से तीन मिनट हो चुके हैं, ये प्रॉपर तरीके से मेल्ट हो चुका है। एक बारी मैं चेक कर लेती हूँ ये गच्चक के हिसाब से रेडी है या नहीं। तो एक बाउल में ठंडा पानी लेंगे, उसमें दो से तीन ड्रॉप गुड़ की ऐड करेंगे, जो ये मिक्सचर है। देखिए अभी ये घुल रहा है, इकट्ठा हो रहा है, तो ये अभी रेडी नहीं है जैसा हमें चाहिए चिक्की के लिए। थोड़ी देर लो फ्लेम पर इसे और पका लेंगे। जैसे कि आप जानते ही हैं तिल और गुड़ के बहुत फ़ायदे हैं। तिल में आयरन, मैग्नीशियम, प्रोटीन, कैल्शियम भरपूर होता है। बोन को स्ट्रेंथन करता है, ये हेयर क्वालिटी को इम्प्रूव करता है, स्किन को हेल्दी रखता है। ऐसे ही गुड़ एनीमिया की प्रॉब्लम को दूर रखता है, डाइजेशन में हेल्प करता है। तो ये रेसिपी हेल्थ बेनिफिट से भरपूर है, तो ज़रूर ट्राई करें। साथ के साथ टेस्टी भी बहुत है। थोड़ी सी देर और रोस्ट करने के बाद एक दो मिनट, उसके बाद एक बार फिर चेक कर लेते हैं। देखिए अब ये अच्छे से ब्रेक हो रहा है टॉफ़ी की तरह, तो ये रेडी है चिक्की के लिए। अब फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसमें ऐड करेंगे सेसमे सीड्स यानी कि सफ़ेद तिल, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जल्द से जल्द ये काम करना है हमें क्योंकि ये बहुत जल्दी सेट होती है। बहुत अच्छे से मिक्स करके ताकि गुड़ और तिल बहुत अच्छे से मिल जाएं।
मिक्स करने के बाद इसे हम उसी पॉलीथीन पे निकाल लेंगे जो हमने ऑलरेडी ग्रीस करके रखी है घी से। सारा का सारा मिक्सचर हम उस पर निकाल के बेलन की मदद से इसे बेल लेंगे। मिक्सचर को इवनली स्प्रेड करेंगे। जितना मोटा या पतला आपको चिक्की को रखना है उस हिसाब से इसे बेलेंगे। मैं यहाँ पे चिक्की को मीडियम साइज़ दे रही हूँ। चारों साइड से इसे इवनली स्प्रेड करेंगे। ये काम आपको थोड़ा जल्दी जल्दी करना है। जब से गुड़ और तिल को हम मिक्स करते हैं उसके बाद थोड़ा सा हमें स्पीड पकड़नी पड़ेगी, क्योंकि अगर एक बार ये सेट हो गई, ठंडी हो गई तो ये कट नहीं पाएगी। अब गरम गरम में ही नाइफ़ या फिर पिज़्ज़ा कटर से इसे कट कर लेंगे और इसे डेकोरेट करेंगे बारीक कट किए हुए पिस्ता के साथ। जब ये थोड़ी ठंडी हो जाए तो इसे एयर टाइट कंटेनर में स्टोर कर लें। देखिए बिल्कुल मार्केट स्टाइल जैसी शाइन आ रही है गच्चक पे और बिल्कुल वैसी ही बनी है। तो ज़रूर ट्राई करें ये ज़बरदस्त रेसिपी को। मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा कैसी लगी आपको ये रेसिपी। मैं मिलूंगी ऐसी ही और बढ़िया Tasty Tasty recipes के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, don't forget to like, share and subscribe.